इंसान की कभी कभी एक छोटी सी गलती के कारण न जाने कितने लोगों की ज़िंदगी हमेशा के लिए बर्बाद हो जाती है। आज की जो सच्ची घटना आपको बताने वाले हैं, इसमें भी ठीक कुछ ऐसा ही होता है। एक पिता अपने बच्चे की लार प्यार से परवरिश ही नहीं करता, बल्कि उसको पढ़ा लिखा कर सिपाही बनाता है। लेकिन लड़की को नौकरी किए हुए महज अभी दो साल भी नहीं बीता था कि एक दिन उसकी हत्या हो जाती है। और फिर पिताजी का सपना सिर्फ़ सपना ही बन करके रह जाता है। नमस्कार, मेरा नाम जितेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं Study Safar Tak. आपसे अपील रहेगा कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथियों, आज की सच्ची घटना जो आपको हम बताने वाले हैं, दरअसल यह घटना है भारत की राजधानी दिल्ली शहर की। उत्तरी पूर्वी दिल्ली का एक इलाका पड़ता है पटपड़गंज, और इसी पटपड़गंज थाने में पोस्टेड होती है एसआई प्रीति अहलावत। प्रीति जिसकी उम्र होती है करीब 26 वर्ष, जो रोहिणी इलाके में एक किराए का मकान लेकर के रहती है। बात आपसे मैं कर रहा हूँ 7 फरवरी 2020 की रात के करीब 9-10 बजे के आसपास की। दरअसल पूरे दिल्ली के भीतर नाकाबंदी कर दिया गया था, हर जगहों पर पुलिस फोर्स लगा दिया गया था, क्योंकि अगले दिन सुबह 8 फरवरी 2020 को दिल्ली में विधानसभा का इलेक्शन था। 7 फरवरी 2020 को रात के करीब 9 बजे के आसपास प्रीति हर रोज की तरह रोहिणी मेट्रो स्टेशन पे पहुँचती है और वहाँ से पैदल ही अपने घर के लिए रवाना हो जाती है। लेकिन जैसे ही मेट्रो से करीब करीब 50 मीटर की दूरी पर जाती है, पीछे से एक इंसान आता है और प्रीति के ऊपर एक पर एक लगातार तीन गोलियाँ दाग देता है, जिसमें से दो गोली प्रीति को लगती है और एक गोली बगल से गुजर रही एक कार के पिछले शीशे पे जाकर के लग जाती है। एक गोली जो प्रीति के सीधे सर में लगती है, जिसके कारण प्रीति की घटनास्थल पे ही मौत हो जाती है। गोली चलने की आवाज जब आसपास के लोग सुनते हैं तो तुरंत ही सौ नंबर पे डायल करते हैं और पुलिस प्रशासन को खबर कर देते हैं। पुलिस प्रशासन को जैसे खबर मिलती है, पुलिस प्रशासन अपने टीम के साथ घटनास्थल पे आती है और सबसे पहले उस डेड बॉडी को, उस लाश को चेक करती है। तो उस पुलिस को एक I card बरामद होता है, जिसमें से प्रीति का पूरा इंफॉर्मेशन डिटेल्स होता है। पुलिस को जैसे भी ये पता चल जाता है मरने वाली महिला एक खुद पुलिस वाली है, पुलिस इस केस को काफी गंभीरता से लेती है। इससे पहले मामला कुछ और बिगड़ जाए, पुलिस सबसे पहले प्रीति की लाश को अपने कब्जे में लेती है और उसको पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भेज देती है और साथ ही साथ इस बात की जानकारी प्रीति के माता-पिता को दे देती है। अब प्रीति जो कि हरियाणा प्रदेश के रोहतक जिले के रहने वाली होती है, इधर प्रीति के माता-पिता को जब ये बात पता चलता है, सबको सबका रो रो करके काफी बुरा हाल हो जाता है। पुलिस इस केस को जल्द से जल्द सुलझाने के लिए उसी रात को पूरे एरिया का सीसीटीवी फुटेज चेक करते हैं। सीसीटीवी फुटेज को जब पुलिस चेक करती है तो पता चलता है उस सीसीटीवी फुटेज में एक व्यक्ति जो प्रीति के पीछे की तरफ से आता है, उसके ऊपर जो गाली गोली चलाने के बाद वहाँ से थोड़ी दूर पे एक कार के पास पहुँचता है और कार से वो रवाना हो जाता है। क्योंकि वहाँ पर काफी अंधेरा होता है, ना तो उस व्यक्ति का चेहरा साफ दिखाई पड़ता है और ना ही उस कार का नंबर दिखाई देता है।
अब पुलिस अब प्रीति के बारे में जानकारी इकट्ठा जुटाने के लिए पटपड़गंज थाने से कांटेक्ट करती है और प्रीति के बारे में पूछताछ करती है। तो पुलिस को पता चलता है कि दरअसल प्रीति का एक दोस्त है, जिसका नाम होता है देवांश राठी। और देवांश जिसकी उम्र होती है करीब करीब सत्ताईस अट्ठाईस वर्ष, जो कि उत्तरी पूर्वी दिल्ली के ही भजनपुरा थाने में सब इंस्पेक्टर पद की नौकरी करता है। अब पुलिस को यह भी पता चलता है कि प्रीति और दीपांशु के बीच में दोस्ती नहीं था, बल्कि कुछ दिनों से दोनों के बीच में झगड़े, लड़ाई झगड़े भी लगातार चल रहे थे। इसलिए पुलिस प्रशासन को अब लगा कि देवांशु ही प्रीति के बारे में कुछ बता सकता है कि उसकी हत्या कौन कर सकता है। अब पुलिस अब दीपांशु के नंबर पे कॉल करती है। रिंग तो पहुँच रहा है, लेकिन दीपांशु फ़ोन ही नहीं उठाता है। इसीलिए पुलिस प्रशासन अब दीपांशु के मोबाइल को सर्विलांस पे डाल देती है। तो उसका लोकेशन सोनीपत के तरफ़ जाते हुए दिखाई पड़ता है। दरअसल दीपांशु भी हरियाणा के सोनीपत का अंतर्गत शास्त्री कॉलोनी का रहने वाला होता है। पुलिस को लगता है कि शायद दीपांशु अपनी ड्यूटी करके घर के तरफ़ रवाना हुआ है। लेकिन दीपांशु को जब बार बार कॉल करती है पुलिस, जब वो फ़ोन नहीं उठाता है, पुलिस अब दीपांशु के लोकेशन का फॉलो करने लगती है। और आखिरकार दीपांशु का लोकेशन इसी सोनीपत के मुरथल के पास जाकर के रुकती है। पुलिस जब उसी रात को सोनीपत के मुरथल पे पहुँचती है तो देखती है कि सड़क किनारे एक कार खड़ी हुई है। पुलिस जब कार को खोलती है तो देखती है कि ड्राइविंग सीट के ऊपर दीपांशु का भी लाश यानी डेड बॉडी पड़ा हुआ है। दरअसल दीपांशु के भी सर में एक गोलियाँ लगा हुआ था। एक ही रात में जब दो दो पुलिस वालों की हत्या हो जाती है, अब ये खबर कहते हैं ना कि जंगल में आग की तरह फैल जाना, उस तरह से फैल जाती है। लेकिन पुलिस जब दीपांशु की डेड बॉडी को जब चेक करती है तो पता चलता है कि वो अपने ही रिवॉल्वर से खुद को गोली मार लिया था। अब पुलिस दीपांशु के भी डेड बॉडी को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है और इस बात की जानकारी उसके पूरे परिवार वालों को दे देती है। अब दीपांशु का पिता का नाम होता है दयानंद राठी। दयानंद, जो कि हरियाणा पुलिस के भी सब इंस्पेक्टर के रिटायर्ड ऑफिसर होते हैं हरियाणा पुलिस में। इस बात की जानकारी जब दीपांशु के घर परिवार वालों को पता चलता है, वो भी सब घटनास्थल पे पहुँचते हैं। लेकिन पुलिस जब प्रीति की हत्या के बारे में उसके माता पिता से पूछताछ करती है, तब प्रीति के माता पिता का कहना होता है कि साहब मेरी बच्ची की हत्या किसी और ने नहीं, बल्कि दीपांशु ने ही किया होगा। क्योंकि दीपांशु पिछले कई महीनों से मेरी बेटी को काफ़ी परेशान कर रहा था। हमने उसे कई बार समझाने की भी कोशिश किया था। पुलिस को भी लगता है कि शायद दीपांशु ने ही प्रीति की हत्या किया है और खुद को भी खत्म कर लिया है। लेकिन पुलिस के लिए अब ये जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आखिरकार इसमें सच्चाई क्या है। पुलिस जब इन दोनों की जाँच पड़ताल करती है तो पता चलता है कि दीपांशु की जो ज्वाइनिंग होती है उस साल 2018 में होती है। और दीपांशु जब अपनी ट्रेनिंग करने के लिए पहुँचता है तो ट्रेनिंग के दौरान ही दीपांशु की मुलाकात प्रीति से हो जाती है। अब दरअसल दीपांशु और प्रीति जो दोनों एक ही बैच के होते हैं, ट्रेनिंग के दौरान ही दीपांशु और प्रीति के बीच में दोस्ती हो जाती है।
उसके बाद से जैसे ही दोनों अपने अपने नौकरी पे पोस्टेड होते हैं, अक्सर फ़ोन के ज़रिए दोनों बातचीत करने लगते हैं। बातचीत करते करते आखिरकार दीपांशु और प्रीति के बीच में प्रेम प्रसंग शुरू हो जाती है। जैसे ही दोनों के बीच में प्रेम प्रसंग शुरू होती है, उसके बाद से जब भी इन दोनों को मौका मिलता है, अक्सर एक दूसरे के साथ जहाँ तक घूमते भी है ये लोग। लेकिन जैसे ही दोनों का प्यार का परवान जब चढ़ता है, दीपांशु और प्रीति शादी करने का फैसला कर लेते हैं। शादी करने का जब वो निर्णय करते हैं तो प्रीति दीपांशु से कहती है कि भले हम दोनों एक दूसरे से प्यार किया, लेकिन हमारी शादी अरेंज मैरिज होगी। हम अपने प्यार के बारे में अपने माता पिता से कहेंगे और रीति रिवाज के तहत ही शादी करेंगे। दीपांशु भी प्रीति की बात मान लेता है। उसके बाद से दोनों अपने अपने घर परिवार वालों से अपने प्यार के बारे में पूरी सच्चाई बताते हैं। दोनों के घर परिवार वाले इस शादी का मंजूरी तक दे देते हैं, क्योंकि दोनों के घर परिवार वाले अच्छा खासा शिक्षित भी होते हैं। लेकिन जैसे ही दोनों के घर परिवार वाले इस शादी के लिए हाँ हामी भरते हैं, उसके बाद से दीपांशु और प्रीति अक्सर एक दूसरे से मुलाकात भी करते हैं। लेकिन जैसे ही कुछ महीने का और समय बीतता है, अब दीपांशु के अंदर काफ़ी बदलाव सा आ जाता है। दरअसल दीपांशु प्रीति से शादी से पहले ही पति के जैसे हक जताना शुरू कर देता है, जो कि प्रीति को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। प्रीति दीपांशु को मौका भी देते कि आगे चल करके दीपांशु के अंदर कुछ बदलाव आ जाएगा। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता है, दीपांशु के अंदर कोई भी बदलाव नहीं आता है। अब इसीलिए अब प्रीति सोचने पे मजबूर हो जाती है। प्रीति को लगता है कि शायद दीपांशु से शादी करके वो बहुत बड़ी गलती कर बैठेगी, क्योंकि अभी जब दीपांशु उसके ऊपर इतनी सारी बंदिशें लगाता है तो आगे चल करके उसे और ज़्यादा परेशान करेगा। इसलिए प्रीति अब दीपांशु से शादी करने के लिए साफ़ इनकार कर बैठती है। अब जैसे इनकार करती है, अपने माता पिता से कहती है कि मैं अब दीपांशु से शादी नहीं करूँगी। जब इस तरह की बातें कहती है तो प्रीति के माता पिता भी कहती है कि ठीक है, तुम्हारी ज़िंदगी है, तुम जैसे चाहो वैसे तुम कर सकती हो। अब साथ ही साथ प्रीति के माता पिता इस बारे में दीपांशु के पिता से भी बात करते हैं और रिश्ते के लिए इनकार कर बैठते हैं। अब जैसे ही रिश्ते के लिए इनकार कर बैठते हैं, इस बात की जानकारी जब दीपांशु को पता चलता है, वो परेशान उठता है। अब दीपांशु अब प्रीति के नंबर पे जब कॉल करता है तो प्रीति उसका कॉल भी नहीं उठाती है, यानी फ़ोन भी नहीं लेती है। लेकिन जब बार बार कॉल करने के बाद भी प्रीति जब उसका फ़ोन नहीं लेती है, दीपांशु कई बार पटपड़गंज थाने में भी जाता है, प्रीति से मुलाकात करने की भी कोशिश करता है, लेकिन प्रीति दीपांशु से मिलने के लिए साफ़ इनकार कर बैठती है। दीपांशु जब अपनी तमाम कोशिशें कर लेता है, प्रीति से जब उसे कांटेक्ट नहीं हो पाता है, तीन जनवरी 2020 को दीपांशु प्रीति को एक मैसेज करता है, लेकिन प्रीति उस मैसेज के रिप्लाई देने के बजाय दीपांशु का नंबर ही ब्लॉक कर बैठती है।
अब उसके बाद से दीपांशु का गुस्सा अब सातवें आसमान पे चढ़ जाता है। अब दीपांशु को पूरा यकीन हो जाता है कि प्रीति अब दोबारा उसके ज़िंदगी में नहीं लौट के आने वाला है। जब उसके बारे में सोचना शुरू करता है, दीपांशु के भी दिमाग में तरह तरह के नकारात्मक विचार आने शुरू हो जाते हैं। आखिरकार जब दीपांशु से बर्दाश्त नहीं होता कि प्रीति उसे नहीं मिलने वाली है, दीपांशु गुस्से में ही प्रीति को इस दुनिया से हटाने का तय कर देता है। घटना से ठीक तीन दिन पहले दीपांशु एक केस के सिलसिले में उत्तर प्रदेश में जाता है और वहाँ से जब वो रिटर्न आता है तो अपनी पिस्टल और गोलियाँ ऑफ़िस में जमा नहीं कराता। दरअसल दीपांशु को ये मालूम था कि प्रीति कितने बजे रोहिणी मेट्रो पे आती है और 7 फरवरी 2020 को रात के करीब 9 बजे से पहले ही दीपांशु रोहिणी मेट्रो स्टेशन पे पहुँच जाता है। करीब साढ़े नौ बजे के आसपास हर रोज की तरह प्रीति जब मेट्रो स्टेशन से बाहर निकलती है, पैदल ही जब अपने घर के लिए रवाना होती है, दीपांशु पीछे से आता है और प्रीति के ऊपर एक पर एक लगातार तीन गोलियाँ चलाता है, जिसके कारण प्रीति की घटनास्थल पर ही मौत हो जाती है। उसके बाद से दीपांशु वहाँ से चलकर अपने गाड़ी में जाता है और अपनी गाड़ी से घर के लिए रवाना हो जाता है। लेकिन जैसे ही सोनीपत के मुरथल में वो पहुँचता है, दीपांशु भी अब सोचने लगता है कि जब प्रीति इस दुनिया में नहीं रही तो मैं रह करके क्या करूँगा। अपनी ही गाड़ी में, अपने ही रिवॉल्वर से अपने सर में ही गोली मार लेता है, जिसके कारण दीपांशु को भी घटनास्थल पर ही मौत हो जाती है। हालाँकि पुलिस जब उस गाड़ी को चेक करती है, उस गाड़ी से कोई भी सुसाइड लेटर नहीं मिलता है, लेकिन दोनों का जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आता है तो पता चलता है कि जिस बंदूक से, यानी जिस गोली से प्रीति को गोली लगी थी, उसी से दीपांशु भी ने अपने आप को खत्म किया था। यानी दीपांशु की मात्र एक छोटी सी गलती के कारण दो दो पुलिस ऑफिसर हमेशा के लिए इस दुनिया को अलविदा कह देते हैं और प्रीति के पिता का सपना हमेशा के लिए सपना ही बन करके रह जाता है। दोस्तों, ये पूरे घटनाक्रम के बारे में आपकी क्या राय है? आप अपनी राय अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।